I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do?
Welcome to Simply Laxmi's Life.
Good evening, कैसे हैं आप सब? और बैंगलोर पे ना बहुत तेज़ हवा चल रहा है, ठंड बहुत मतलब तेज़ी से बढ़ गया है दो दिनों से। और आज ना यहाँ पे अभी बच्चों का ना पूरा साउंड आता है, तो बच्चे यहाँ पे ना ग्राउंड में खेलते हैं ना और इतना चिल्लाते हैं, बाप रे बाप, मतलब आपको पता चल जाएगा कि क्लासेस स्टार्ट हो गया है। यहाँ पे फुटबॉल का क्लास चलता है बच्चों का। और आज मैं जल्दी जल्दी किचन में आ गई हूँ, इसका कारण यह है, एक तो संडे है, कल स्कूल है, तो ऑटोमेटिकली हो जाता है कि हाँ चलो कल से एक रूटीन में है, मतलब रूटीन में रहना है। और दो दिन से मैं कुछ करने की कोशिश कर रही हूँ, तो डेफिनेटली होने के बाद मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, अभी नहीं। सो व्लॉग मैंने नहीं शूट किया था। सो, आज संडे इवनिंग से मैं व्लॉग स्टार्ट कर रही हूँ। और आज ना हम लोग पीठा बनाते हैं, मतलब आज जो बंगाली का अग्रहण मास है इसमें ना पीठा बनता है। और पीठा मतलब जो डोसा होता है ना वो बनता है। तो नॉर्मली हम लोग डोसा बनाते हैं तो डोसा ही मैं बोलूँगी। हम लोग वहाँ पे सोरू चुकली पीठा बोलते हैं इसको, तो वो बनाऊंगी। तो इसलिए ना मैं जल्दी जल्दी किचन में आ गई हूँ ताकि जो कुकिंग है मतलब डिनर है वो मैं प्रिपरेशन कर लूँ, उसके बाद हम लोग डोसा बनाएंगे, मतलब पीठा बनाएंगे। चलिए।
और अभी मैं जो राइस और उड़द की दाल है उसको भिगो दूंगी। एक कप मैंने यहाँ पे उड़द की दाल ली है और तीन कप मैं राइस लूँगी। ये वाला मैंने इडली राइस लिया है और साथ में एक कप मैं चूड़ा लूँगी। चूड़ा एक्चुअली ज़्यादा टाइम के लिए भिगोना नहीं पड़ता है, तो वो मैं बाद में भी भिगो सकती हूँ। तो इसको ना अच्छे से धो के इसका जो स्टार्च है निकाल के भिगो के रख दूँगी, रात को मैं इसको पीसूँगी। और दूसरे साइड में मैं डिनर प्रिपरेशन कर रही हूँ। आज डिनर पे बन रही है पनीर की सब्ज़ी। आ, पनीर की सब्ज़ी थोड़ा सा अच्छे से बना देती हूँ, कृति खुश हो जाती है, सुबह टिफ़िन में भी लेके चली जाती है।
हमारे यहाँ पे एक नया कैफ़े ओपन हुआ है, ये वाला, और उसका ही पेस्ट्री है, हम लोग ट्राई कर रहे हैं, देखते हैं। और एक दिन आप लोगों के साथ भी शेयर करूंगी। उसका इंटीरियर ना मुझे इतना अच्छा लगा कैफ़े का, मतलब आपका मन करेगा कि हाँ चलो बैठ के यहाँ पे कुछ खाते हैं।
खाना शुरू करें?
बिल्कुल।
এটা কি
दो लिया था, एक कृति के लिए और एक हम दोनों खाएंगे। हम लोग जस्ट टेस्ट करेंगे, है ना?
हाँ, हम लोग टेस्ट करेंगे सर।
देखो देखो सिम्बा आ गया।
हम्म।
কেমন? Not good?
ना, सॉफ्ट ना, শক্ত।
কি জানি কালকে ফ্রিজে রেখে দিয়েছিলাম। ये एक्चुअली कल हम लोग लेके आए थे।
হুম, না
অতটা ভালো না।
कैसा लगा?
हम्म।
उतना खास नहीं ना?
इतना खास नहीं, थोड़ा सा ड्राई ड्राई लग रहा है ना।
हम्म।
ये एक्चुअली हम लोग कल लेके आए थे, पता नहीं कल फ्रिज में रख दिया था इसके।
नहीं, इतने हम लोग जो बड़े वाले केक लाते हैं वो तो ऐसा नहीं होता है।
हाँ वो तो रह जाता है। चलो हम लोगों ने ज़्यादा कुछ नहीं लिया था, एक पेस्ट्री लिया था कि तो चलो देख लेते हैं।
हम्म। हम्म।
बाकी एक दिन ट्राई करूँगी वहाँ का सैंडविच वगैरह था।
बाकी जो सैंडविच वगैरह था वो अच्छा लग रहा था।
हाँ वो सब ट्राई करेंगे, आप लोगों के साथ शेयर करेंगे।
हम्म।
और उसका ना इंटीरियर मुझे देख के बहुत अच्छा लगा, थोड़ा सा फॉरेन कंट्री का जैसा लुक था ना।
हाँ। फॉरेन कंट्री से हाँ। हम्म।
शेयर करेंगे बहुत जल्द। अतनु क्या रिव्यू दे रहे हैं? अतनु अतनु बोल रहे हैं इतना अच्छा इंटीरियर करके ना धोखा दे दिया हम लोगों को।
ये अच्छा नहीं है। इंटीरियर सिर्फ़ इंटीरियर करने से अच्छा होगा क्या? खाना भी अच्छा बनाना पड़ेगा केक भी अच्छा बनाना पड़ेगा।
<laughs> नहीं थोड़ा सा ड्राई ड्राई लग रहा है जैसे।
हम्म।
और ये हमारा आज का डिनर, ये तंदूरी हमने बिरयानी जोन से ऑर्डर किया है और ये पनीर की सब्जी बनाई है और ये चटनी भी उसी के साथ, तंदूरी के साथ। बस रोटी। हैप्पी
वेरी वेरी हैप्पी
हैप्पी चलो।
हाँ हाँ।
और डिनर कंप्लीट करने के बाद अभी मैं फिर से आ गई हूँ किचन में। किचन तो मैंने क्लीन कर लिया है, अभी जो छोटा मोटा काम रहता है रात का वो सब मैं कर लूँगी, जैसे बादाम भिगोना, अंजीर भिगोना, ये सब करने के बाद मैं जाऊँगी पीठा करने के लिए।
I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do?
ए सो खाना पीना हम लोगों का हो गया है, डिनर हमारा हमारा कंप्लीट हो गया है। अभी हम लोग डोसा बनाएंगे, मतलब हम लोग पीठा बनाएंगे। आज एक्चुअली रिचुअल रहता है तो इसीलिए आज हम लोग बनाएंगे। बैटर हम लोग सुबह भिगोना भूल गए थे, तो उसको अच्छी तरह से फर्मेंट होने के लिए टाइम लग चाहिए, तो इसीलिए हम लोगों ने डिसाइड किया कि एक छिलका आज हम लोग अभी बना लेंगे और फॉर्मेलिटीज के लिए, क्योंकि रिचुअल मतलब करना पड़ता है, तो एक बना के तीनों खा लेंगे। सुबह हम लोग ब्रेकफास्ट में डोसा बनाएंगे। अच्छा आइडिया ना?
एकदम मस्त।
हम्म, तो वही अभी हम लोग करेंगे सुबह डोसा और साथ में चटनी बना लेंगे, है ना?
हाँ। हम्म।
ठीक है, चलो।
My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my
ये ना एक्चुअली फर्मेंटेशन के लिए टाइम लगता है। आ, ये अगर पूरी रात हम लोग ऐसे ही बाहर रख देंगे तो सुबह ना डोसा जो है बहुत सॉफ्ट बनेगा, कलर भी बहुत अच्छा आएगा। अभी आप देख सकते हो थोड़ा सा आ, मतलब मोटा मोटा आ रहा है और खाने में भी इतना टेस्ट नहीं लगता है, थोड़ा सा कच्चा लगता है। तो इसीलिए हम लोगों ने डिसाइड किया कि कल सुबह हम लोग इसको डोसा बना के ब्रेकफास्ट में खाएंगे और आज हम लोग नियम की जो पालन है वो करेंगे। और अभी कृति अपना स्किन केयर कर रही है। एक्चुअली ना डॉक्टर ने बोला कि उसको नियम करके ये सब दो टाइम के लिए यूज़ करना है, लेकिन सुबह अर्ली मॉर्निंग तो इतना नहीं होता है।
Good night.
कृति अभी क्रीम लगाएगी और ये कर्टन था, हम लोगों ने अच्छे से दे दिया है ताकि बाहर से हवा ना आए, क्योंकि बहुत तेज हवा चल रही है अभी। बैंगलोर में ठंड काफ़ी अच्छा खासा है अभी।
अच्छा खासा? बहुत बुरा खासा।
अच्छा खासा, बुरा खासा। उसी को हम लोग अच्छा बोलते हैं ना अच्छा खासा।
गुड मॉर्निंग आज है नेक्स्ट डे मॉर्निंग और कृति जा रही है स्कूल। आज से उसका जो एग्ज़ाम है, ये सेकेंड एग्ज़ाम है उसका, फ्राइडे से शुरू हुआ था और वो गई स्कूल और अभी हम लोग भी अपना दिन स्टार्ट करेंगे।
और हम लोग पी रहे हैं चाय और डोसा नहीं, पीठा, छिलके, क्योंकि अभी मतलब कल बनाना था, कल हम लोगों ने एक ही बनाया था, दो बनाया था
और डोसा छिलका पीठा छिलके। हम्म। सिर्फ़ मतलब नियम को रखने के लिए।
नियम करने के लिए। और सुबह बना के हम लोग चाय के साथ पी रहे हैं, मतलब खा रहे हैं। और हम लोगों ने ना ये स्टील वाला ग्लास निकाला है।
इसमें चाय ज़्यादा गर्म रहती है।
हाँ ये विंटर में खाने में बड़ा मजा आता है ना इसमें।
पीने पीने में बहुत मज़ा आता है।
हाँ मतलब पीने में, और गर्म रहता है बहुत टाइम के लिए। और इसको देखो, इसको देखो कहाँ चढ़ गया है, उसको भी खाना है।
मज़ा आता है।
नहीं नहीं दे सकते तुमको, नहीं तो क्या खेते दिलाम तो। सुबह से एक रोटी खाया, बनाना खाया, उसका कैनियन खाया, कितना कुछ खा लिया अभी। हम लोग तो अभी ब्रेकफास्ट कर रहे हैं। सिम्बा का सोना भी हो गया, उसका अर्ली मॉर्निंग मतलब मॉर्निंग बहुत अर्ली हो जाता है।
दो राउंड हो गया।
कृति गई है स्कूल, उसके लिए थोड़ा सा रख दिया है, आने के बाद गर्मा गर्म बना के दूंगी, क्योंकि स्कूल नहीं भेजती हूँ, क्योंकि ये ना ठंडा हो जाता था, इतना मज़ा नहीं आता है।
हाँ। ना ठंडा हो जाने तो मज़ा नहीं आएगा खाने का।
हाँ ये सो आज का हमारा लंच है, आज का हमारा लंच है ये चौचड़ी एंड बांधा गोभी की सब्जी, मतलब पत्ता गोभी की सब्जी। सिम्बा आज मेरे साथ जा रहा है कृति दीदी को लाने। देखो देखो देखो, बाप रे ये तो भाग रहा है, उल्टे पड़बो আমি। ओरे बाबा। और कृति आ गई है। सिम्बा कैसे भाग रहा था पूरा ना?
हाँ।
और कृति का एग्जाम कैसा रहा?
बहुत बढ़िया।
बहुत बढ़िया। <laughs> सब कुछ बढ़िया बढ़िया ही होता है, बाद में पता चलेगा जो भी है। ठीक है चलो चेंज कर लो, उसके बाद खाना खा लेना, ठीक है।
ये ना मैंने अमेज़ोन से ऑर्डर किया था सिम्बा का जो बेड है उसको क्लीन करने के लिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा मतलब उसका जो हेयर है वो रिमूव होता है और ऐसे ना बेड के ऊपर चिपक जाता है तो वो ना यूज़ करने में भी हिचकिचाता है मतलब यूज़ नहीं करता है। तो मैंने सोचा इसके मदद से अगर बेड को अच्छी तरह से क्लीन कर दूँ तो शायद वो अच्छी तरह से बेड को यूज़ करेगा और बेड भी क्लीन हो जाएगा रेगुलर बेसिस में। और इसको ना धो के क्लीन करना, अभी बैंगलोर का वेदर भी इतना अच्छा नहीं है, सूखेगा भी नहीं तो ये काफ़ी यूज़फुल लगा मुझे।
तो खेलते मन जगह
देखो इसका मज़ा देखो।
अभी इसको खेलने का
खेलने का जगह है। सिम्बा!
उसका सामान लेके हम लोग कुछ कर रहे हैं ना अब्बा।
बस। उसको दिक्कत है उसके। उसका सामान को कोई हाथ नहीं लगाना चाहिए।
नहीं।
एक रोल तो उसका बालिक क्लीन करने में चला जाएगा।
वही वही।
एकदम नया जैसा हो गया है।
एकदम क्लीन हो गया अच्छे से।
बहुत मस्त है।
और जब भी मैं कृति को इस तरह से करती हूँ ना तो सिम्बा ना पूरा अटैक करता है मुझे। और कृति को मतलब कुछ नहीं बोल सकते हम लोग। अगर कृति मुझे ऐसा कर, करेगा ना तो सिम्बा उल्टा मेरे ऊपर ही आएगा। लेकिन कृति को हाथ भी नहीं लगा सकते हम लोग। हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। और अभी जस्ट मैं ब्लॉग को एडिट ही कर रही थी। काफ़ी दिनों से ब्लॉग नहीं आया तो काफ़ी सारे फ्रेंड ने पूछा कि ब्लॉग क्यों नहीं आ रहा है। एक्चुअली मेरा ना रेगुलरिटी मेंटेन नहीं हो रहा है। uh, मैं बहुत कोशिश कर रही हूँ, आप लोगों ने भी देखा होगा कि मैं बहुत कोशिश कर रही हूँ कि रेगुलर मैं वीडियो डालूँ, बट एक हफ्ता अगर मैं रेगुलर वीडियो डाल रही हूँ तो नेक्स्ट वीक मेरे लिए पॉसिबल नहीं हो रहा है। एक्चुअली ना आ, मेरा आँखों का जो प्रॉब्लम है वो तो मतलब ब्लिंक करना ठीक हो गया है, बट डॉक्टर ने बोला था इसके बाद ना आपको मतलब ऐसे आँखों में खुजली जैसा होगा, बट आप मतलब ऐसे करना मत। बट मुझे खुद ही पता नहीं चल रहा है कि कब मैं ऐसा कर रही हूँ। जब मैं ऐसा कर रही हूँ ना उसके बाद मुझे रियलाइज़ हो रहा है अरे बाप रे मैंने तो ये इसको पूरा घिस लिया है। उसके बाद मुझे पता चल रहा है, लेकिन मैं अपने आप को रोक नहीं पा रही हूँ। तो ये तो प्रॉब्लम एक है ही, तो इसीलिए मैं आ, मतलब एडिटिंग में या किसी चीज़ में ना कंटिन्यू नहीं कर पा रही हूँ, थोड़ा गैप दे के। और आपने भी देखा होगा कि मैं आ, मतलब आप मेरा ब्लॉग देख के आप लोगों को पता चल गया होगा मैं एडिटिंग में ज़्यादा टाइम नहीं दे पा रही हूँ। तो ये सब चल रहा है मेरे साथ और मैं बहुत कोशिश कर रही हूँ कि मैं रेगुलर ब्लॉग दूँ, बट बहुत दिनों से पॉसिबल नहीं हो रहा है। और ये चीज़ मेरे काफ़ी सारे फ्रेंड ने नोटिस भी किया है और मतलब बहुत बहुत दिनों से ऐसा चल रहा है लेकिन मैंने ऐसा ऑफिशियली कुछ अनाउंस नहीं किया है बट आज मुझे लगा कि नहीं, अभी आप लोगों को मतलब ऐसे बता देना चाहिए कि रेगुलर बेसिस में जो ब्लॉग है वो मैं अपलोड नहीं कर पा रही हूँ। तो अभी मुझे बोलना चाहिए कि हाँ मैं नहीं कर पाऊँगी। मैंने सोचा था कि चलो कुछ दिन ऐसे जाते हैं तो जाने देते हैं, उसके बाद मैं रेगुलरिटी मेंटेन करूँगी। बट ये मतलब पॉसिबल नहीं हो रहा है। मैंने सोचा है कि अगर मैं आप लोगों के पास एक मतलब पर्टिकुलर टाइम में आती हूँ तो आप लोगों को भी पता चलेगा मतलब पता रहेगा कि हाँ लक्ष्मी का ब्लॉग आने वाला है या कुछ भी। तो मैं सोच रही हूँ कि थोड़ा सा ऑल्टरनेटिव डे पे या मतलब वीक में तीन दिन ऐसा करके मैं ब्लॉग आप लोगों के साथ शेयर करूँ। तो इसीलिए मैंने ये डिसीज़न लिया है कि रेगुलर बेसिस में व्लॉग मैं अभी आप लोगों के साथ शेयर नहीं करूँगी, थोड़ा सा ठीक हो जाओ। और मैं कोशिश करूँगी जितना भी व्लॉग मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी एक रिदम मेंटेन करने का। यही मुझे एक्चुअली आप लोगों के साथ शेयर करना था। सो uh, अभी मैं ब्लॉग को एडिट कर रही हूँ तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आप लोगों को बता दूँ ये चीज़। काफ़ी दो दिनों से मैं सोच रही हूँ कि क्या करूँ क्या करूँ। तो जो भी हो अभी थोड़ा सा मैं मतलब अपने आप को संभाल लूँ और मैं नहीं चाहती हूँ कि जो नया साल आ रहा है इसमें भी आप लोगों को लगे मतलब एवरीडे जब गैप होता है ना तो एवरीडे इन्फॉर्म करना वो थोड़ा सा अजीब लगता है। तो मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों के साथ मैं शेयर कर दूँ कि हाँ ऐसा ऐसा है। तो आप लोगों को भी लगेगा कि चलो लक्ष्मी का ब्लॉग ये ये दिन में आने वाला है। तो मैं एक रूटीन में जाना चाहती हूँ और नए साल में यही मेरा मतलब कोशिश है। तो चलिए आज का ब्लॉग मैं पेंट करती हूँ। आशा करती हूँ आप लोग मेरे प्रॉब्लम को समझेंगे। एंड ये एक मुझे लगा कि ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है आप लोगों को बता देना। तो चलिए बाय बाय गुड नाइट आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय टेक केयर।